Hello dear students, you are most welcome to your own channel English with RKENGO. दोस्तों आज फिर एक बेहतरीन राइटअप यानी लेख लेकर आया हूं, the threat from illicit liquor यानी कि अवैध व्यापार का खतरा। लेख तो बहुत ज़बरदस्त है ही, इससे बहुत सारी इंफॉर्मेशन मिलने वाली है, ये पूरा वीडियो इंफॉर्मेटिव होने वाला है और एडिशनल इसमें है इंग्लिश लैंग्वेज लर्निंग प्रोसेस पूरा यहाँ पे चलेगा। vocab की जानकारी आपको मिलने वाली है, सेंटेंस का ट्रांसलेशन आपको मिलने वाला है। तो आइए जुड़िए मेरे सेशन के साथ। सारे बच्चे जितने भी आसपास उनको प्लीज़ लाइक करिए और मिलकर पढ़ते हैं the threat from illicit trade. विषय बहुत बड़ा है, अभी मैं आपको बता दूं भारत के अंदर जो अवैध व्यापार चलता है बच्चों, इंडिया के अंदर जो अवैध व्यापार चलता है प्यारे बच्चों, उसमें देखो क्या लिखा हुआ है, ध्यान से देखना। उसमें ये लिखा हुआ है कि 122 देशों की जितनी अर्थव्यवस्था है, 122 देशों की जितनी अर्थव्यवस्था है उससे बड़ा हमारे यहाँ पर अवैध व्यापार चलता है, इलिसिट ट्रेड चलता है। क्या है ये पूरा विषय, इसको जानते हैं। और इसमें लिखा है the threat from illicit trade, तो ये हेडलाइन है। इसके बाद मैं थोड़ा और इसकी एक सब हेडलाइन को पढ़ा दूं आपको। फिक्की आप जानते होंगे, भारत की वो संस्था जो ट्रेड के बारे में इंफॉर्मेशन देती है। तो अ न्यू फिक्की रिपोर्ट, यहाँ पे a article, new adjective, FICCI adjective और रिपोर्ट आपका असली नाउन है और यही है सब्जेक्ट, पुट्स यहाँ पे क्रिया है। तो मिला के अगर पढ़ेंगे तो एक नई फिक्की की report puts the overall score, ये टोटल स्कोर देती है, यानी टोटल आंकड़ा देती है, पूरा स्कोर देती है, टोटल जानकारी देती है of the illegal economy, of the illegal यानी अवैध इकोनॉमी इन इंडिया। ये बता रही है फिक्की की जो इलीगल इकोनॉमी है यानी अवैध अर्थव्यवस्था है जो भारत की, इलीगल आप जानते होंगे, अभी दो शब्द आ गए, फटाफट आ गए, और फटाफट आए कि नहीं आए, इलीगल आया, इलिसिट आया था। तो जैसे ही आप न्यूज़पेपर खोलते हैं और जैसे ही कुछ पढ़ना शुरू करते हैं, अगर आप नए हैं, अगर आपकी इंग्लिश कमजोर है, तो बैक टू बैक आपको इतने सारे शब्द मिलते हैं कि एक एक वीडियो आपको अंग्रेजी में बहुत ताकत दे सकता है अगर आप सिंसियर हैं पढ़ने में। तो फटाफट दो शब्द आ गए, इलीगल, इलिसिट मतलब अवैध। और इसमें भी फर्क आता है, इसमें भी एक फर्क आता है। इलीगल जो है वो इलिसिट कहीं प्रयोग हो सकते हैं, लेकिन जब रिलेशनशिप में अवैध की बात करते हैं जब संबंधों में कुछ लोग गड़बड़ करते हैं रिलेशनशिप में, तो फिर वहाँ इलिसिट ही प्रयोग में आता है, इलीगल प्रयोग में नहीं आता है। ये एक शॉर्ट क्वेश्चन बन चुका, कहिए तो मैं दिखा दूं आपको इसको, जरा ध्यान से देख लीजिए इसको। अगर मान लीजिए आपने कहा कि he has an relationship with his cousin, अगर इस तरह का सेंटेंस आता है he has an relationship with his cousin, और आपका ऑप्शन अगर आता है इलीगल और दूसरा इलिसिट, तो प्यारे बच्चों इलिसिट जो है वो ऐसी जगहों पे जहां मोरल वैल्यूज का उल्लंघन किया जा रहा वहां इलिसिट नंबर वन होता है। संबंधों में अगर खल गड़बड़ कर रहा है कोई तो ये इलिसिट में जाएगा, यानी आपका ऑप्शन होगा इसमें सेकंड ऑप्शन होगा, बी ऑप्शन होगा। बात समझे। और कोई अगर लीगल कानून का उल्लंघन करता है, लीगल एक होता है सामाजिक नियमों का, नैतिक नियमों का उल्लंघन, वहां इलिसिट बहुत आएगा। और जहां लीगल यानी कि कानूनी जो मान्यताएं हैं उनको तोड़ेगा तो इलीगल हो जाएगा। तो यहाँ पे भी हालांकि दोनों कॉमन भी हैं, ओवरलैपिंग हैं, कहीं कहीं ओवरलैपिंग हो जाते हैं। जैसे अभी ट्रेड में दोनों ओवरलैपिंग है, ट्रेड के साथ आपका इलीगल भी सही था और इलिसिट भी सही था, इलिसिट और इलीगल। लेकिन जब आप सोशल और वैल्यूज की बात करेंगे तो वहाँ इलिसिट होगा। Getting my point? एक बार सेशन को दबा के शेयर करिए। मैंने आपको पहले से इंफॉर्मेशन डाल रखी थी कि मैं एट ए एम लाइव आने वाला हूं, तो please do cooperate me, do support me and share the video with your friends so that they can also get live. And whoever get live, please stay with me. I want you to be live. मुझे लाइव चाहिए आप, ताकि मैं अपनी पूरी एनर्जी से पढ़ा सकूं। तो यहाँ पे क्या लिखा हुआ है बच्चे की जो इलीगल इकोनॉमी है इन इंडिया वो higher than the average, higher than the average of 122 countries. 122 देशों की जो औसत अर्थव्यवस्था है उससे ज़्यादा तो हमारे यहाँ पे इलीगल ट्रेड चलता है, अवैध व्यापार चलता है। लीगल की बात ही छोड़ दो, 122 देशों की जो औसत इकोनॉमी है उससे ज़्यादा भारत में इलीगल ट्रेड चलता है, अवैध व्यापार चलता है। इट इंडिकेट्स, यानी जो इलीगल ट्रेड इंडिकेट करता है, जो आंकड़ा है वो इंडिकेट करता है दैट वेरियस क्रिमिनल मार्केट्स, कि बहुत सारे क्रिमिनल मार्केट्स हैं। अब क्रिमिनल का मतलब होता है ऐसे बाजार जहां नियमों का उल्लंघन किया जा रहा है, जहां नियम तोड़े जा रहे हैं। तो बहुत सारे क्रिमिनल मार्केट्स हैं, हैव अ मेजर इम्पैक्ट, हैव यहाँ पे प्रेजेंट इंडेफिनिट है, क्रिमिनल मार्केट सब्जेक्ट है, अब मेजर इम्पैक्ट यहाँ पे ऑब्जेक्ट है, ऑन इंडियाज इकोनॉमी यहाँ पे जो है वो एडवर्बियल फ्रेज है। तो क्रिमिनल, वेरियस क्रिमिनल मार्केट्स का एक बड़ा असर है ऑन इंडियाज इकोनॉमिक, भारत के इकोनॉमिक स्ट्रक्चर पे, भारत के आर्थिक ढांचे पर इसका बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट यानी असर है। इम्पैक्ट का मतलब असर। यहाँ क्रिमिनल शब्द से मैं ज़रूर चाहूँगा कि क्रिमिनल का मतलब जो बहुत सारे धंधे चलते हैं, कुछ क्रिमिनल मार्केट हैं जैसे किडनैपिंग है, तमाम किस्म के, अ, हो सकते हैं जहाँ नियमों का उल्लंघन करके बिजनेस चलाया जाता है, उन सबको क्रिमिनल मार्केट्स में डाला जाएगा। इसमें डाला जाएगा, क्रिमिनल मार्केट्स में ले लिया जाएगा। Good morning guys, mister Shubham, Aman Raj, R N technical, Nihal Thakur, सा, सारे लोग एक बार शेयर करिए सेशन को प्लीज़, एक बार और शेयर करिए। ये बच्चे जो है बेवकूफ़ी करते हैं, जो सही बता रहा है ऐसे सेशन को फॉलो नहीं कर पाते हैं, इनको बहुत समझाना पड़ेगा। एक मिनट आप लोग भी शेयर कर दीजिए जरा इस पे, वो अदर प्लेटफॉर्म पे शेयर कर दीजिए। चलिए इनसाइड स्टोरी को देखते हैं, इसमें आगे सारी जानकारियां लेते हैं इसकी। आइए बच्चों देखते हैं जरा इसको। A 30 year old tree in England. एक मिनट जरा थोड़ा हम लोग सही से ओपन करें ये यहाँ से।
चलिए भाई, इलिसिट मार्केट यानी illegal trade in drugs. Illegal market किसका है? ड्रग्स का है, आर्म्स का है, यानी नशीली दवाओं का, हथियारों का, देशी हथियारों का, नशीली दवाओं का, या फिर जो विदेशी हथियार हैं जिनका इलीगल तरीके से ट्रेड होता है। एंड फाइनेंशियल फ्लॉज, और जो वित्तीय कमियां, अब देखो फ्लॉज का मतलब आ गया कमियां, गड़बड़ी भी पढ़ सकते हैं, जो वित्तीय गड़बड़ी है, वित्तीय गड़बड़ी जैसे कोई फाइनेंसिंग, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन है वो लोन देता है प्रॉपर्टी के बदले और उसमें धोखाधड़ी करता है, तो ये भी एक समस्या है। तो financial flaws, financial flaws, illicit market यानी illegal trade in drugs and arms and financial flaws pose a significant threat. यहाँ पोज क्रिया है और यहाँ से लेके इलिसिट से लेके और यहाँ फाइनेंशियल फ्लॉज तक सब्जेक्ट है। इलिसिट मार्केट जिसको ब्रैकेट में इन्होंने और एलेबोरेट किया है कि ये एक इलिसिट मार्केट क्या है, खासतौर से ड्रग्स और आर्म्स का, हथियारों का है। और यहाँ पे फाइनेंशियल जो फ्लॉज हैं ये क्या हैं, वित्तीय गड़बड़ियाँ हैं, जैसे बहुत सारी संस्थाएँ ऐसी खुली हैं जो धोखाधड़ी करके लोगों का पैसा लेती हैं और पैसे कमाती हैं। ये सब मिलकर पोज यानी पेश करती हैं, पोज का मतलब यहाँ पे पेश करती हैं, प्रस्तुत करती हैं, प्रेजेंट करती हैं, और अ सिग्निफिकेंट थ्रेट यहाँ पे ऑब्जेक्ट है, महत्वपूर्ण खतरा पैदा करती हैं, बहुत अच्छा खासा। महत्वपूर्ण को भी यहाँ पे हम क्योंकि थ्रेट से जुड़ रहा है तो हम थोड़ा सा व्यवहारिक पढ़ेंगे। एक बहुत ही गंभीर खतरा पैदा करती हैं। ये सब बदलना चाहिए, ये सब सिचुएशनल शब्द बदलना चाहिए, भले उनकी डिक्शनरी में कोई एक मीनिंग आप पढ़ते हो। To Indian society and economy, तो ये बड़ा ही गंभीर खतरा पैदा करते हैं टू इंडियन सोसाइटी, भारतीय समाज को और इकोनॉमी को, यानी अर्थव्यवस्था को एक गंभीर खतरा पैदा करते हैं। The United Nations Office on Drugs and Crime, एक यूनाइटेड नेशंस का ऑफिस है जिसे यूनो डीसी बोलते हैं, ये एस्टिमेट यहाँ पे क्रिया है और ये जो संस्था है यूएनओडीसी, ये सब्जेक्ट की भूमिका में यहाँ पे the United Nations Office on Drugs and Crime पूरा सब्जेक्ट है यहाँ पे मिला के, और एस्टिमेट यहाँ पे क्रिया है। तो ये जो यूएनओडीसी है इंस्टीट्यूशन, वो अनुमान लगाता है यानी एस्टिमेट करता है दैट की, एस्टिमेट के बाद ये that conjunction है जिसको पढ़ोगे की, when the Indian economy surpassed 3 trillion in 2021, जब भारतीय अर्थव्यवस्था निकल गई, सरपास्ड का मतलब आगे निकल जाना, 3 ट्रिलियन इन 2021। यहाँ के सारे शब्दों को सुने, व्हेन यहाँ कंजंक्शन है, द इंडियन इकोनॉमी यहाँ पे सब्जेक्ट है, सरपास्ड आपकी यहाँ पे वर्ब है, थ्री ट्रिलियन यहाँ पे आपका ऑब्जेक्ट है और इन 2021 आपका यहाँ पे एडवर्बियल फ्रेज है। दो या दो से अधिक शब्द विदाउट फाइनाइट वर्ब अगर मिल जाए तो वो फ्रेजेज होते हैं। अब ये तय करना होता है कि वो नाउन फ्रेज हैं, एडजेक्टिव फ्रेज हैं या एडवर्ब फ्रेज हैं। तो क्रिया की विशेषता में आपका एडवर्बियल फ्रेज है। 2021 में भारतीय अर्थव्यवस्था जब तीन ट्रिलियन को पार कर गई, the quantum of money laundering, तो जो मनी लॉन्ड्रिंग की मात्रा है, जो वैल्यू है, जो इसका टोटल कैलकुलेशन है, क्वांटम पूरी मात्रा जो है मनी लॉन्ड्रिंग की। अब एक शब्द आया यहाँ पे मनी लॉन्ड्रिंग। मनी लॉन्ड्रिंग का मतलब होता है पैसे का अवैध रूप से ट्रांजैक्शन, पैसे का इलीगल ट्रांजैक्शन, यानी गलत चीजें करके जो पैसा इधर से उधर ले जाया जाता है वो मनी लॉन्ड्रिंग होता है। जिसका आपने टैक्स नहीं चुकाया है, जिसका सरकार को टैक्स नहीं है, वो मनी लॉन्ड्रिंग में जाता है। तो मनी लॉन्ड्रिंग वॉज 159 बिलियन, ये 159 बिलियन का है, अबाउट 5% ऑफ द कंट्री जीडीपी, और ये भारत की जीडीपी का 5% है, यानी 5% हमारा पैसा गलत तरीके से विदाउट टैक्स के, यानी बिना किसी टैक्स पेमेंट के ये पैसा फ्लोट करता है इकोनॉमी में, 5% ऑफ द जीडीपी। इंफॉर्मेटिव भी है, वर्ड्स तो आपको मिल ही रहे हैं, इंफॉर्मेशन भी लगातार आपको मिलती रहेगी। इसीलिए मैं चाहता हूं कि सारे बच्चे सुनें जो पढ़ने वाले हैं, जो जेन्युइनली पढ़ने वाले हैं वो कम से कम मुझे सुनते रहें। I and B minister Anurag Thakur, आप जानते हैं इंफॉर्मेशन एंड ब्रॉडकास्टिंग मिनिस्टर हमारे यहाँ के कौन है? अनुराग ठाकुर। अनुराग ठाकुर सेड ऑन, उन्होंने कहा ऑन फ्राइडे। तो यहाँ पे आईबी मिनिस्टर अनुराग ठाकुर सब्जेक्ट है, सेड आपका यहाँ पे क्रिया का सेकंड फॉर्म है, पास्ट इंडेफिनिट का ये सेंटेंस है, ऑन फ्राइडे आपका यहाँ एडवर्बियल फ्रेज है, समय सूचक। अब आ गए आप कंजंक्शन दैट पर, इलिसिट ट्रेड यहाँ सब्जेक्ट है, कास्ट अ शैडो का मतलब होता है बुरा असर छोड़ना, मिला के पढ़ोगे कास्ट अ शैडो, बुरा प्रभाव डालना, बुरा प्रभाव डालना। अब आप देखो ना कैसे एक एक करके शब्द मिल रहा है। इलिसिट ट्रेड का मीनिंग आपको पता चला, अवैध व्यापार। यहाँ पे ये सब्जेक्ट है, दैट यहाँ कंजंक्शन है जिसको पढ़ोगे आप की। तो अनुराग ठाकुर ने कहा कि जो अवैध व्यापार है वो बुरा असर छोड़ता है ओवर इंडियाज प्रोग्रेस, भारत की तरक्की पर इसका बहुत बुरा असर है, टुवर्ड्स बिकमिंग अ 5 ट्रिलियन इकोनॉमी। और किस तरफ ये बुरा असर है? 5 ट्रिलियन की अर्थव्यवस्था बनने की दिशा में जो तरक्की है भारत की, उस पर बुरा असर किसका है? इलिसिट ट्रेड का है, अवैध व्यापार का बुरा असर है। ट्रांसलेशन भी आपके पास जा रहा है। अंकुर जी, शिवा मेहता, रजनीश, खुश रहिए सभी लोग, सूरज चौरसिया।
सारे बच्चों, देखिए आप तो कितने ज़्यादा लोग निष्क्रिय और इनसेंसिटिव हैं। प्लीज ट्राई टू अंडरस्टैंड। हजारों बच्चों के बीच में मैसेज जा रहा है। बहुत सारे बच्चे जो है Telegram से हैं, बहुत सारे यूट्यूब पर हैं, बहुत सारे बच्चे हमारे स्टेटस पर हैं। आप लोगों के माध्यम से भी कई बच्चों तक ये संदेश जाता होगा कि एक बहुत ही अहम सेशन आपका RKENGO प्लेटफॉर्म यूट्यूब सेशन चलता है। जब जब आप उसको सब्सक्राइब करेंगे तो नोटिफिकेशन आपको मिलेगा, आप लाइव जुड़ सकते हैं और इसका पूरा आनंद ले सकते हैं। ज्ञान से भरा हुआ है, अंग्रेजी का अनुवाद एकदम सटीक है, एकदम सटीक अनुवाद के साथ है, चौकस अनुवाद किया जाता है, एक एक शब्द को सही दिशा में बताया जाता है। के बावजूद और कभी-कभी आप देखें तो लोग किनारे बैठकर दर्द भी बयां करते हैं। मैंने बहुत लोगों को रोते और दर्द बयां करते सुना है। अंग्रेजी थोड़ा सा कमज़ोर पड़ जाती, नहीं तो मैं भी कमाल कर देता। और जब अंग्रेजी के सुधारने के प्रोसेस में जाना होता है तो ये संवेदनहीन है मेरे प्यारे भाई बहन, ये नहीं सुनना चाहते। अब ऐसा विरोधाभास अगर जीवन में चल रहा है तो सफलता से तो दूर रहोगे ही मेरे भाई। तो विरोधाभास से मुक्त हो जाओ प्रभु। Illicit trade has been seen, और जो अवैध व्यापार है has been seen mostly from the prism of loss. Illicit trade को अधिकांशतया मोस्टली सीन माने देखा गया है, हैज बीन सीन माने देखा गया है from the prism of loss, नुकसान के चश्मे से, नुकसान के नजरिए से। अभी इतना पूरा एक साथ लिखना जरा, from the prism of loss को मिला के लिखोगे नुकसान के नजरिए से। From the prism of loss जरा नोट कर लीजिए, नुकसान के नजरिए से। प्लीज नोट करिए, ये सब कॉलोकेशंस, ये सब शाब्दिक परंपराएं जब आती हैं तो आप फंस जाते हो। नुकसान के नजरिए से लिखना है तो from the prism of loss. अब यहाँ पे क्वेश्चन बना देता हूँ, तब तुम्हारा होश ठिकाने आएगा कि इनकी उपयोगिता है क्या। कुछ लोग कहते हैं का पढ़ावत हो यार, ये कावा, आ जाओ ये कावा, आ जाओ ये कावा, यही जान लो कि कावा। From the of loss are experts look into our economy. एक ग्लास या ऑब्स्टेक spectacle, C prism, D lens. अब आप अगर पढ़ते होंगे न्यूज़पेपर तभी ये क्वेश्चन संभाल पाएंगे, तभी ये सब क्वेश्चन संभाल पाएंगे। आप चूंकि देख चुके हैं कि ये हमें शाब्दिक परंपरा मिला फ्रॉम द प्रिज्म ऑफ, तो आप प्रिज्म का ऑप्शन ले पाएंगे। नहीं तो ये जो क्वेश्चन है, ये लेटेस्ट क्वेश्चंस हैं समझ लीजिए एग्जाम के, ये आपको फंस जाएंगे। और अखबार से ही क्वेश्चन ज़्यादातर सही हो जाते हैं अगर कोई न्यूज़पेपर पढ़ रहा है तो। काफ़ी क्वेश्चन आपके न्यूज़पेपर की दम पे सही होते हैं। क्या करोगे इसका बता दो जरा, बता दो मेरे भाई, अगर आप फोकस्ड रीडिंग नहीं करते हो तो क्या करोगे आप ऐसी जगहों पे? तुक्का लगा दोगे। फोकस्ड रीडिंग का मतलब होता है फ्रेजेस पर, शब्दों पर अटेंशन देते हुए पढ़ना और कॉन्टेक्चुअल उनका मीनिंग क्या है, उनका जो विषय पढ़ रहा है उसमें कैसे पढ़ना है, वो अगर आप अटेंशन नहीं देते हो। इसके लिए 600 वीडियो बना डाला हूँ, लेकिन मेरी मासूम आत्माएं कुछ कहती हैं नवा कुछ पढ़ावा नवा, अंग्रेजी में नवा नहीं है। यही शब्द, यही ग्रामर, यही वर्ड्स पिछले वीडियोज में भी हैं जो वीडियोज मैंने बना के डाले हुए हैं। हे प्रभु, आपको भगवान सद्बुद्धि दे और आप पिछले वीडियोज भी फॉलो कर लें ताकि आपके जीवन में अंग्रेजी की संपन्नता आ सके। हाँ बिल्कुल होगा। अब देखिएगा ध्यान से, और क्या लिखा, लॉस टू, आगे भी तो देखना है, आगे भी तो देखना है। From the prism of loss to the exchequer. Exchequer क्या होता है? खजाना, जो भारत का खजाना है, भारत का कोष है, कोष भी पढ़ सकते हैं। उसके नुकसान के नजरिए से ही अब तक जो है इलिसिट ट्रेड को देखा गया है। राइटर बेसिकली कहना चाहता संपादक, however this unscrupulous global business, ये अनस्क्रूपलस ग्लोबल बिजनेस है। स्क्रूपलस क्या होता है, अनस्क्रूपलस क्या होता है, जल्दी से कमेंट कर दो। अगर आप लोग उपयोगिता नहीं जानते हो तो कम से कम कमेंट डाल दो कि this unscrupulous global business has its tentacles reaching far. और इसके बाद टेंटेकल्स कैसे पढ़ोगे, रीचिंग फार कैसे पढ़ो, far and wide, and compromises the safety and security of nations due to their sinister linkages with organised crime. यहाँ कई शब्द आ गए हैं।
कई शब्द आ गए, मत पढ़िए आप, लेकिन आप इनका मीनिंग बता के चले जाओ। जैसे एक मीनिंग आपको बताना है अनस्क्रूपलस, एक बताना है आपको टेंटेकल्स, फार एंड वाइड का मीनिंग बताना, फार एंड वाइड का स्पेसिफिक मीनिंग आपको बताना है, फार एंड वाइड। इसके बाद आपको मीनिंग बताना है सिनिस्टर लिंकेज का, फिर ऑर्गेनाइज्ड क्राइम क्या होता है, नेटवर्क एंड टेरर फाइनेंसिंग। इन सबको समझ के अर्थ देते जाओ, मैं इंतजार कर रहा हूं, तब आप इग्नोर किया करो मुझे। इग्नोर करते हो आप बिना किसी कारण के, बुरा लगता है, बुरा लगता है, बिना वजह नहीं, सही से करिए। चलिए आप लोगों का कमेंट मैं देख रहा हूं, अभी कोई प्रॉपर रिस्पॉन्स नहीं आ पा रहा है, एक भी बच्चे का जवाब नहीं है भाई, जान लीजिए आप। आलोक तिवारी भी आ चुके हैं, किसी का जवाब नहीं। चलो फिर नोट कर लोगे, जवाब नहीं, फटाफट नोट करो। अब आप एक एक करके सुनिएगा ध्यान से। पहला यहां से देखो, दिस माने यह, अनस्क्रूपलस मतलब होता है सिद्धांत विहीन, अनैतिक, अनैतिक लिख दो इसको। यह अनैतिक ग्लोबल बिजनेस, यह जो अनैतिक वैश्विक व्यापार है, हैज इसका है इट्स टेंटेकल, टेंटेकल का मतलब लिख दो इन्फ्लुएंस, असर, टेंटेकल का शुद्ध हिंदी लिख दो असर, प्रभाव, इसका प्रभाव है, टेंटेकल है, रीचिंग फार एंड वाइड, इसका असर दूर दूर तक पहुंच रहा है, फार एंड वाइड माने दूर दूर तक, रीचिंग फार एंड वाइड पहुंच रहा है। एंड कॉम्प्रोमाइजेज, और ये कॉम्प्रोमाइज कर लेता है, समझौता कर लेता है, अवैध व्यापार समझौता कर लेता है, the safety and security of nations, देशों की सेफ्टी और सिक्योरिटी के साथ समझौता कर लेता है, ड्यू टू देयर, इसकी वजह से अपने सिनिस्टर यानी खतरनाक संबंध विथ ऑर्गेनाइज्ड क्राइम। सिनिस्टर माने डेंजरस, इविल, बहुत ही बुरा जो लिंकेज है, संबंध है, with linkage with organised crime, संगठित अपराध, जो लोग मिलकर टीम बना के अपराध करते हैं, नेटवर्क, एंड टेरर फाइनेंसिंग, और टेरर फाइनेंसिंग तथा संगठित अपराध के साथ जो खतरनाक संबंध हैं उनके कारण देशों की सुरक्षा को कॉम्प्रोमाइज किया जाता है, और इस बेईमानी भरे सिद्धांत विहीन या अनैतिक बिजनेस का काफी असर दूर दूर तक है।
सेंटेंस समझ में आया? सेंटेंस समझ में आया बच्चों? सेंटेंस क्लियर हुआ आपका? हम्म, अब मैं आपको यहाँ एक बार फिर से हाईलाइट करना चाह रहा हूँ कुछ। एक चीज मैं यहाँ पे आई थी, मैं दिखाता हूँ आपको, सेफ्टी और सिक्योरिटी, इसको लेके बच्चे बहुत क्लियर नहीं होते हैं और कई बार एक क्वेश्चन इनका फंसता है जो आज के बाद आपका नहीं फंसना चाहिए। सेफ्टी और सिक्योरिटी में कुछ तो अंतर होगा, सेफ्टी और सिक्योरिटी में कुछ तो फर्क होगा। दोनों का मतलब सुरक्षा पढ़ते हैं, लेकिन कैसी सुरक्षा, कैसी सुरक्षा? तो सेफ्टी जो है वो फिजिकल, फिजिकल सुरक्षा, यानी शरीर को कोई नुकसान ना पहुंचे, वहां सेफ्टी बहुत आता। भौतिक रूप से कोई नुकसान ना हो, वहां सेफ्टी बहुत आता। जैसे बुजुर्गों की सेफ्टी का ध्यान रखना है कि सिक्योरिटी का ध्यान रखना है, तो बुजुर्ग को कोई चोट थोड़ी पहुंचा रहा है, लेकिन सिक्योरिटी का ध्यान रखना है। सिक्योरिटी होती है मेंटल, मेंटल होती है, मेंटल मानसिक होती है। जैसे अगर मान लीजिए कि कोई बूढ़ा व्यक्ति है तो सेफ्टी है, पुलिस उसके साथ खड़ी है, कोई फिजिकल हार्म जल्दी नहीं पहुंचा रहा है। कई बार अगर मान लो हार्म पहुंचा रहा है तो फिर सेफ्टी की जरूरत है उसको। लेकिन मान लो कि कोई बूढ़ा व्यक्ति जिसको कोई चोट नहीं पहुंचा रहा है, कोई मार नहीं रहा है, लेकिन मेंटल सिक्योरिटी नहीं है, उसे डर है कि मैं बीमार हो जाऊंगा अस्पताल कौन ले जाएगा, उसे डर है कि मुझे, मेरे पास पैसे नहीं रहेंगे तो कौन मुझे पैसा देगा। तो सरकार जो है वो बेसिकली सिक्योरिटी प्रोवाइड करती है। सिक्योरिटी माने उनको विश्वास योजनाओं के माध्यम से देती है कि तुम्हारे स्वास्थ्य का ध्यान रखेंगे, तुम्हारा अगर कोई पैसे नहीं होंगे तो तुम्हें पेंशन के माध्यम से या अलग तरीके से कुछ पैसे आप तक पहुंचेंगे। ये सिक्योरिटी में आता है। और सेफ्टी में पुलिस को एक्टिव रखेंगे, अगर तुम्हें कोई मारेगा, गाली देगा, कुछ भी करेगा, आपको उसके लिए police law and order maintain करेगी। गॉट द पॉइंट? तो सेफ्टी सिक्योरिटी बहुत क्लियर दिमाग पे रखना और थोड़ा सा अपने वीडियो की क्वालिटी बढ़ा के देखा करो, मजा आएगा पढ़ने में। तो आप यहाँ पे क्या पढ़ रहे हैं, सारे वर्ड आ गए। अनस्क्रूपलस आया, टेंटाकिल्स आया जिसका मतलब असर होता है, फार एंड वाइड दूर दूर तक, सिनिस्टर लिंकेजेज आया, उसके साथ विथ प्रेपोजिशन आया, सेफ्टी सिक्योरिटी का फर्क पता चला आपको, ड्यू टू मतलब के कारण से, ऑर्गेनाइज्ड क्राइम का मतलब है संगठित अपराध का जो नेटवर्क है जाल, टेरर फाइनेंसिंग यानी आतंकवाद को पैसे देना, टेरर फाइनेंसिंग। ठाकुर सेड यानी जो अनुराग ठाकुर हैं उन्होंने ये सारी इंफॉर्मेशन दी है। अब ध्यान से देखना, ऑन थर्सडे पता चला कि दिन के साथ प्रेपोजिशन ऑन, बृहस्पतिवार को सीबीआई यानी central board of indirect taxes and custom chairman यानी कि सी सीबीआई I T C C है ना। तो Central Board of Indirect Taxes and Customs के जो चेयरमैन है मिस्टर संजय कुमार। अब यही पूछा जाए कि Central Board of Indirect Taxes and Custom के चेयरमैन कौन है? संजय कुमार अग्रवाल हैड सेड, उन्होंने कहा टैकलिंग यहाँ पे सब्जेक्ट है, टैकलिंग, काउंटरफीटिंग ये ऑब्जेक्ट है, ये सब्जेक्ट है, टैकलिंग ये ऑब्जेक्ट है। तो टैकल करना यानी हल करना या समस्या का निदान करना, काउंटरफीटिंग यानी जालसाजी, काउंटरफीटिंग क्या है? जालसाजी है। भैया शब्द मिल पा रहे हैं कि नहीं? एक बार प्लीज मेरा समर्थन कर दो। मुझे बच्चे ये कमेंट करें कि क्या इस न्यूज़पेपर सेशन को अगर बच्चे फॉलो करते हैं, ऐसे ही न्यूज़पेपर वीडियोज को फॉलो करते हैं, तो क्या vocab सही नहीं होगा, क्या अनुवाद की क्षमता नहीं बढ़ेगी? एक कमेंट कर दो ताकि मैं आगे और जुनून के साथ आपसे बात कर सकूं। प्लीज़ करिए और अपने साथियों को बताइए, ये जो सोती हुई आत्माएं हैं उन तक भी ये संदेश पहुंचाओ कि बहुत बेनिफिट आपको मिलता है। अगर आप कोई प्रोफेशनल हैं, जैसे मान लीजिए आप टीचर्स हैं, डॉक्टर्स हैं, एडवोकेट्स हैं, किसी भी प्रोफेशन में, तो भी इंग्लिश इंप्रूव करने के लिए अगर आप रीडिंग करते हैं जिस तरीके से मैं कर रहा हूं, आप इंग्लिश में सामान्य ज्ञान बढ़ाते चले जाएंगे और एक दिन आपकी स्पीकिंग अच्छी हो जाएगी। जल्दी से कमेंट का वेट कर रहा हूं। जितने भी मेरे प्यारे बच्चे हैं जो RKENGLISH ORACLE प्लेटफॉर्म को सपोर्ट करते हैं, एक कमेंट आपसे चाहिए मुझे कि क्या इसके बेनिफिट्स बच्चों को नहीं मिलते हैं अगर वो ईमानदारी से फॉलो करें तो। प्लीज़ कमेंट तो डालते ही रहा करो। ये इससे क्या होता है कि नेक्स्ट वीडियो बनाने में एक जोश रहता है कि चलो भाई बच्चे इंतज़ार करते हैं तो एक नया वीडियो भी लेके आते हैं। और जब कमेंट्स की कमी पड़ जाती है तो फिर लगता है जाने दीजिए, बच्चों को भी ज़रूरत नहीं है क्या। प्लीज़ एक बार कमेंट दीजिए, I am waiting for you. आपका कमेंट अभी तक आ नहीं पा रहा है। सूरज कुमार चौरसिया, बहुत मिलता है कि थैंक यू मिस्टर सूरज। यासु भाई गुड मॉर्निंग। रितु यस लो।
तो चलो जरा देखें जरा, टैकलिंग माना होता है सॉल्विंग, यानी टैकलिंग को हम चाहें तो सॉल्विंग पढ़ सकते हैं, हल करना किसी समय। काउंटरफीटिंग का मतलब जालसाजी, स्मगलिंग मतलब होता है इलीगल तरीके से चोरी करना सामान हो। टैक्स इवेजन बहुत बड़ा शब्द है, इसको जरूर जानिए। टैक्स इवेजन, कर चोरी, ये अक्सर एक बार आ चुका है कि टैक्स के साथ चोरी में क्या लिखना है, स्टीलिंग लिखना है या इवेजन लिखना है, तो लोगों को नहीं पता है। जैसे देखो मैं क्वेश्चन इसका फ्रेम कर रहा हूं, आप समझिएगा, ऐसे आ गया, जैसे some people are involved in tax खाली स्थान, A stealing, B evasion, C avoidance. तो कर चोरी के सेंस में टैक्स इवेजन, टैक्स इवेजन पे एसएससी प्रीवियस ईयर में क्वेश्चन बना भी चुका है, टैक्स इवेजन पर प्रीवियस ईयर में क्वेश्चन भी बन चुका है। संदीप जी गुड मॉर्निंग, रामनाथ, वाह भाई वाह, आ चुके हैं काफी बच्चे भाई वाह। तो एक एक शब्द नोट किया आपने ना, काउंटरफीटिंग जालसाजी, स्मगलिंग चोरी, टैक्स इवेजन कर चोरी, वॉज फंडामेंटल, ये फंडामेंटल है to safeguarding India's economic stability. Safeguard का मतलब भी सुरक्षित रखना है, सुरक्षित करना है, भारत की आर्थिक स्थिरता को सुरक्षित करने के लिए इन सब समस्याओं को हल करना फंडामेंटल है, मूल है, बेसिक है। फंडामेंटल माने बेसिक चीज क्या है, इन समस्याओं को हल करना, टैकलिंग, काउंटरफीटिंग को, स्मगलिंग को, टैक्स इवेजन जैसी समस्या को हल करना। ये वॉच किसके लिए आया, जरा कमेंट कर दो तो। वॉच का सब्जेक्ट कौन है, एक बार देखें कितना ज्ञान है तुम्हारे पास। वॉच का सब्जेक्ट कौन है, जल्दी से बताओ। वॉच का सब्जेक्ट बताया जाए कौन है, कमेंट कर दो प्यारे बच्चों, वॉच का सब्जेक्ट कौन है। इससे अंदाज लगेगा कि क्या आप जानते हैं। अभी मैं अगले सेंटेंस में आपसे पूछने जा रहा हूं कि नाउन कहाँ कहाँ है, adjectives कहाँ कहाँ है, एडवर्ब कहाँ है, सब्जेक्ट कहाँ है, ऑब्जेक्ट कहाँ है, क्रिया कहाँ है, ये सब आपसे पूछने जा रहा हूँ, ये सब आपसे पूछने। सूरज कुमार चौरसिया, आप जैसा कोई नहीं पढ़ाता, पढ़ते पढ़ाते सर आपकी क्लास से हमें बहुत लाभ हुआ, thank you sir, most welcome. देखो विवेक यादव कह रहे हैं बोर्ड सब्जेक्ट है, उनको यही नहीं पता है कि क्या बताएं विवेक, आज तुम एक गलती कर गए और बहुत गुस्सा हूं मैं तुमसे, आज तुमसे मैं गुस्सा हूं।
अमन राज कह रहा है मेरे भैया आपको फॉलो करते थे और करते और आपसे पढ़कर स्टेनो हो गए हैं। वाह भाई वाह, बधाई हो अमन जी, रमन राज जी, तुम्हारे भाई को भी। ऐसे जब मैसेज आते तो दिल खुश। आज मैं पूरे दिन खुश रहने वाला हूँ जब बच्चे मैसेज करते हैं सर मुझे नौकरी मिल गई, मुझे नौकरी मिल गई, मज़ा आ जाता, मज़ा आ जाता। विवेक, मैसेज हटाने से कुछ नहीं होगा, तुम्हें अपने दिमाग की कमी को दूर करना पड़ेगा। और दिमाग की कमी ये है, मिस्टर विवेक सुन पा रहे कि नहीं, यहाँ जब सैड आ गया था, संजय कुमार अग्रवाल सैड, ध्यान से सुनना, संजय कुमार अग्रवाल हैड सैड, तो ये अपने आप में सेंटेंस हो गया। अब अगला सेंटेंस जब आता है तो सैड के बाद आप जानते हैं कि that conjunction कई बार छोड़ दिया जाता है, और अगर यहाँ that conjunction है, यहाँ पर सैड के बाद that conjunction है यहाँ पर जो कि ड्रॉप किया गया है, तो फिर एक नया सेंटेंस चालू हो गया। तो नए सेंटेंस का सब्जेक्ट टैकलिंग से लेकर और इवेजन तक है, टैकलिंग से लेकर और इवेजन तक एक नया सब्जेक्ट है, टैकलिंग से लेकर इवेजन तक एक नया सब्जेक्ट है। तो फिर रियल सब्जेक्ट आपका यहाँ पे टैकलिंग था। जेरंड, अरे भैया पास्ट इंडेफिनिट, आजकल टाइप थ्री या फोर पे पढ़ा रहा हूं मैं। पास्ट इंडेफिनिट का तीसरा या चौथे प्रकार का वाक्य जो होता है जिसमें टू क्रिया का फर्स्ट फॉर्म या क्रिया का आईएनजी फॉर्म सब्जेक्ट बनता है, और उसके बाद पीछे जो शब्द होते हैं वो या तो ऑब्जेक्ट होते हैं, जैसे कि सारे ऑब्जेक्ट हैं, या फिर एडवर्ब होते हैं। तो टैकलिंग जो जेरंड क्रिया है उसके एक, दो, तीन, तीन आपके ऑब्जेक्ट हैं, एंड से जुड़े हैं ऑब्जेक्ट, और फिर आपका वॉच जो आया वो टैकलिंग सब्जेक्ट लिया है, टैकलिंग है सब्जेक्ट यहाँ पे। और फंडामेंटल ये कॉम्प्लीमेंट है, complement fundamental to safeguarding India's economic stability. ये जैसे वहां जाना जरूरी था, टैकलिंग जैसे कहते हैं ना, कर चोरी, चोरी, जालसाजी की समस्या को हल करना मूलभूत बात थी भारत की आर्थिक स्थिरता को सुरक्षित रखने के लिए। फंडामेंटल के बाद चूंकि टू आता है इसलिए क्रिया का आईएनजी फॉर्म आया। एक क्वेश्चन और आपने, जो जानकार होंगे एडवांस लेवल के वो यहाँ पकड़ लेंगे, मैं क्या बोल रहा हूं उनको पकड़ में आएगा। भैया फंडामेंटल के बाद क्या सीखा आपने कि फंडामेंटल का मतलब होता है मूल बात, बेसिक बात, लेकिन मजेदार चीज है कि टू आता है इसके बाद, और अगर अब यहाँ पे वो अब लोगे तो क्रिया का आईएनजी फॉर्म, ये नहीं कि फंडामेंटल टू सेफ गार्ड कर देंगे आप, गड़बड़ हो जाएगा, सेफ गार्डिंग करना पड़ेगा। ये बात किसकी समझ में आई? संदीप भाई को बहुत बहुत शुक्रिया। न दिल्ली न दौलताबाद, अंग्रेजी इन प्रयाग विद RKENGO.
अब जरा आगे का विश्लेषण देखना। स्केल ऑफ द प्रॉब्लम, यहां पे स्केल नाउन है, ऑफ प्रेपोजिशन है, द आर्टिकल है, प्रॉब्लम भी नाउन है। और हिंदी पढ़ोगे सब उल्टा पढ़ते हैं जब ऑफ लगा होता है, तो पहले इसको पढ़ते हैं, समस्या का, समस्या का स्तर या समस्या का जो दायरा है वो कितना बड़ा है, कितने बड़े पैमाने की समस्या है, स्केल कितना बड़ा है। तो ये a report by the Federation of Indian Chambers of Commerce, जो फिक्की आया था, FICCI F I C C I, FICCI जो है का फुल फॉर्म क्या है? Federation of Indian Chambers of Commerce and Industries Committee, ये कमेटी है against smuggling and counterfeiting activities. ये एक माने फिक्की की कमेटी है जो कि स्मगलिंग और काउंटरफीटिंग एक्टिविटीज के खिलाफ, डिस्ट्रॉइंग द इकोनॉमी, और ऐसी एक्टिविटीज जो इकोनॉमी को डिस्ट्रॉय कर रही हैं, इसको लिखा है फिक्की कैस्केड। फिक्की कैस्केड क्या है? बहुत इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन, इवन आईएएस की जो तैयारी करते हैं वो भी सुन लें इसको कि फिक्की कैस्केड क्या है। कैस्केड को देखें अगर आप तो कैस्केड यहां से कम शुरू हुआ, committee against, committee against smuggling S, counterfeiting C, है ना, activities A, destroying D, economy E. तो फिक्की कैस्केड का मतलब है एक ऐसी समिति जो काउंटरफीट, जालसाजी, चोरी के खिलाफ गतिविधियां जो अर्थव्यवस्था को डिस्ट्रॉय कर रही हैं उनके खिलाफ एक समिति है, इसके द्वारा रिलीज किया गया, रिलीज्ड ऑन थर्सडे। तो यहां पर अगर हम रिलीज क्रिया का सब्जेक्ट पूछें कौन है, तो जरा फिर एक बार आप लोग कमेंट कर दो दम लगा के कि रिलीज का सब्जेक्ट कौन है, रिलीज का सब्जेक्ट कौन है। बहुत सिंपल फंडा है, मैं 10 सेकंड में बताऊंगा, उसके बाद आप कभी गलत नहीं करोगे, लेकिन फिलहाल एक कोशिश आप करें। रिलीज्ड का सब्जेक्ट कौन है, रिलीज्ड का सब्जेक्ट बता दें कोई जो जानकार लोग हों यहाँ। भैया एक्टिव रहो, कमेंट करते रहो यार, बड़ा धीरे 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 आप लोगों के एक्टिव रहोगे पढ़ने का मजा आएगा, एक्टिव रहोगे पढ़ने का मजा आएगा। संदीप भैया नमस्ते, बहुत बहुत धन्यवाद। जो लोग अंग्रेजी को समझते हैं वो इसकी वैल्यू कर सकते हैं। भाई जरा जल्दी।
No mister Ramnath, no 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 no. Vivek ji, अब अब की बार आपने सही आप जवाब दिया है। देखो मैं इसका तरीका बता दूं, सभी बच्चों को बता दूं। जब आप क्रिया का सब्जेक्ट तलाशते हो तो इसके पहले सारा आप फॉलो करते जाओ, सारा यहाँ से यहाँ से यहाँ से जहाँ से चालू हुआ, और देखो कि पहला यानी शुरुआत से देखोगे जब आप शुरू से कि पहला प्रेपोजिशन कहाँ आया, यहाँ पे आया, तो प्रेपोजिशन के बाद यहाँ से लेके और यहाँ तक कोई शब्द सब्जेक्ट हो ही नहीं सकता। प्रेपोजिशन के बाद बैठे शब्दों को ऑब्जेक्ट माना जाता है। तो सिंपल सा फंडा था कि यहाँ पर रिपोर्ट सब्जेक्ट है, रिपोर्ट रिलीज्ड ऑन थर्सडे। अब रिपोर्ट की इंफॉर्मेशन थी पूरी पूरी यहाँ पे, यानी अगर हम रिपोर्ट के साथ बाई से आगे बढ़ें तो पूरा का पूरा फिक्की कैस्केड, ये रिपोर्ट का एडजेक्टिवल फ्रेज यानी रिपोर्ट की अतिरिक्त इंफॉर्मेशन है कि रिपोर्ट कौन सी कैसी, तो ये फिक्की कैस्केड संबंधी रिपोर्ट है और ये जारी हुई, रिलीज हुई ऑन थर्सडे। अब रिलीज क्रिया के साथ अगर जा रहे हैं तो रिपोर्ट ही तो लॉजिकल जुड़ेगा। रिपोर्ट रिलीज ऑन थर्सडे, और सुनो रिलीज क्रिया का सब्जेक्ट जरूर ये है, लेकिन ये हिस्सा भी आपका एडजेक्टिवल फ्रेज है। असली क्रिया है ये रिपोर्ट पुट्स, यहां भी जान लो एक एडजेक्टिव फ्रेज बाई से है और एक रिलीज्ड से है, इसलिए कॉमा लगा था यहाँ पे, कॉमा लगा था। Puts the mean percentage of trade based money laundering at 19.8%। इसने, इस रिपोर्ट ने जो मीन यानी कि औसत परसेंटेज है ट्रेड बेस्ड मनी का, मनी लॉन्ड्रिंग का, वो 19.8% है ड्यूरिंग 2009 टू 18। 2009 से 2018 तक इसका जो परसेंटेज है 19.8% मनी लॉन्ड्रिंग का यहाँ पे रिपोर्ट में आया, एक शेयर है मनी लॉन्ड्रिंग का इसमें। And the total average value gap of, और जो total average aggregate value gap, जो टोटल वैल्यू गैप है, जो मूल्य का गैप है, और मिस इनवॉइसिंग, जिसमें इनवॉइस नहीं बनाए जाते, बिल नहीं बनाए जाते, डायरेक्ट पैसे ले लिए जाते हैं, फॉर these 10 years, 10 साल का, एट मोर देन 674.9 बिलियन। ये मिस इनवॉइसिंग के वजह से इतना है, मतलब कोई इसके बिल नहीं दिए जाते हैं, पर्चियां नहीं दी जाती, रसीदें नहीं दी जाती हैं, सीधा व्यापार होता है। Directorate of, directorate of revenue intelligence DRI एक क्या संस्था है जानिए जरूर, ये है राजस्व खुफिया का है। Recorded 437 instances of duty evasion, 437 instances का मतलब मामले ड्यूटी इवेजन के आए हैं। ड्यूटी इवेजन का मतलब भी टैक्स चोरी है, कर चोरी के मामले आए हैं। टोटलिंग 3924 करोड़, 3924 करोड़ इसका टोटल है जो चोरी हुई है एक बीस इक्कीस बाईस में, और ये 40% Increase from 2810 करोड़, 2020-21 में जो 2810 करोड़ था उसमें 40% की वृद्धि आके 3924 करोड़ का गड़बड़ हो रहा है। मनी लॉन्ड्रिंग या फिर पैसे का, अ, इलीगल, उस पैसे से इलीगल व्यापार होता है। अराउंड 3.5 टन ऑफ गोल्ड, आंकड़े देखें आप तो चौंका देंगे। ये सबका कोई सरकार के पास टैक्स वैक्स नहीं है, सरकार सिर्फ अकेला भुगत रही इसको। लगभग 3.5 टन, टन की बात कर रहे हैं भैया, एक टन आप जानते हैं, एक टन जानते हैं 10 क्विंटल के बराबर होता है एक टन, और ये कम से कम 35 क्विंटल, 35 क्विंटल गो-, गोल्ड सोना। यहाँ आदमी 10 ग्राम के लिए तरस रहा है कि 10 ग्राम कभी खरीदेंगे जब पैसा आएगा तो भैया एक अंगूठी ले लेंगे या कुछ ले लेंगे, 10 ग्राम नहीं ले पा रहे लोग, आम आदमी। और यहाँ सा-, 35 क्विंटल, क्विंटल समझते हो ना, 35 क्विंटल सोना, 18 करोड़ सिगरेट स्टिक्स, 18 करोड़ सिगरेट, ये सब इलीगल तरीके से व्यापार हो रहा है। 140 टन ऑफ रेड सैंडर्स, जो रेड सैंड्स वगैरह बनती है लाल बलुआ पत्थर से, 90 टन ऑफ हेरोइन, हेरोइन जानते हैं ड्रग होती, ड्रग नशीला पदार्थ, were seized along with other drug, ये सीज किए गए ड्यूरिंग द फाइनेंशियल ईयर, पिछले वित्तीय वर्ष में, एक साल में हो रहा है घोटाला। 35 क्विंटल सोना, ये 18 करोड़ सिगरेट्स इधर उधर इलीगल तरीके से जा रही मार्केट में, इनका कोई अकाउंट नहीं है। Thank you Sandeep ji, thank you. तो आपका the report hidden streams linkages between illicit market, financial flows, organised crime, terrorism, report का नाम है। ये रिपोर्ट का नाम भी जान लो, रिपोर्ट जो निकाली है वो कौन सी है, इसका नाम है हिडन स्ट्रीम्स, मेन आपका hidden streams, linkages between illicit market, financial flows, organised crime, terrorism, report का नाम है, जान लेना। ये रिपोर्ट क्या बता रही, gives the illegal economy in India and overall score of 6.3% higher than the average of 5 for 122 countries around the world. पूरी दुनिया में जो 122 देश हैं उनका एवरेज जो आ रहा है उससे ज़्यादा तो भैया इनका है, क्योंकि उनका एवरेज 5 आ रहा है, यहाँ 6.3 है, पॉइंट पॉइंट जो दे रहा है। तो भारत में इलीगल इकोनॉमी खूब तगड़ी चल रही है, नहीं चल रही। The report has been prepared by Thought Arbitrage Research Institute. एक रिसर्च इंस्टीट्यूट है जो फिक्की कैस्केड के लिए रिपोर्ट बनाता है।
With inputs from multiple sources. इसने कई तरह जगह के सोर्स लिए, स्रोत लिए हैं, जैसे कि ग्लोबल टेरर इंडेक्स का भी सहारा लिया, ग्लोबल ऑर्गेनाइज्ड क्राइम इंडेक्स का सहारा लिया है, एंड गवर्नमेंट डेटा और सरकारी आंकड़ों के सहारे ये रिपोर्ट बनी है। ये रिपोर्ट किसने बनाई है? आर्बिट्रेज रिसर्च इंस्टीट्यूट के द्वारा, जो फिक्की कैस्केड के लिए इस रिपोर्ट को तैयार किया है। और रिपोर्ट का टाइटल आपके सामने, hidden streams, linkages between illicit market, financial flows, organised crime and terrorism, ये इसका नाम है। बात समझे बच्चों? सम की फाइंडिंग्स, अब ये की फाइंडिंग्स तो मोटा मोटी हम लोगों की आ ही गई थी, तो उम्मीद है कि आप इसको एंजॉय किए होंगे। कोई चलते चलते और रोचक कोई चीज़ पढ़ा दूं क्या आपको, किसी पर रोक दूं? कैसा आपका मन है, कुछ पढ़ना है कि रहने दें? ये जरा मैं दिखाता हूं आपको, इसको देख लो मेरे भाई। पाकिस्तान में जो बॉम्बिंग हुई है, बॉम्ब का मतलब होता है बमबाजी हो गई पाकिस्तान में, बच्चे विस्फोट हो गए इस समय, तो उसी को लेके खबर है कि पाकिस्तान में जो बम बॉम्ब फटे हैं, अंडरलाइन करता है, मतलब ये हाईलाइट करता है कि क्यों बलोचिस्तान रिमेन्स, क्यों बलोचिस्तान रिमेन का मतलब बना हुआ है, इट्स प्रॉब्लम प्रोविंस। बलोचिस्तान इसका प्रॉब्लम प्रोविंस बना हुआ है, इसका समस्या देने वाला प्रदेश है बलोचिस्तान पाकिस्तान के लिए। जो बॉम्ब फटे हैं वो इस बात का इशारा करते हैं कि बलोचिस्तान पाकिस्तान के लिए प्रॉब्लम प्रोविंस है, प्रॉब्लम स्टेट है। जरा इस फिगर को देखें आप तो थोड़ा मजा आएगा आपको। ये पूरा पाकिस्तान का नक्शा है, जैसे इंडिया इधर है, पाकिस्तान इधर है, ये सिंध क्षेत्र है सबसे नीचे, बलोचिस्तान इधर आ रहा है मेरे मित्र, यहाँ पे बलोचिस्तान है ये वाला। पंजाब का क्षेत्र ये है, इस्लामाबाद आपका ये ऊपरी हिस्से में है, और खैबर पख्तून पख्तूनख्वा पख्तूनख्वा ये आपका यहाँ पर है, अफगानिस्तान पाकिस्तान के ऊपरी हिस्से में है ना बैठा हुआ है। तो आपका जो बेसिक है वो है आपका ये वाला एरिया बलोचिस्तान। आइए जरा इसके बारे में थोड़ा पढ़ते हैं और कुछ ज्ञान और प्राप्त करते हैं आपके साथ मिलकर। हमको भी बड़ा मज़ा आता है पढ़ने में, बहुत अच्छी अच्छी जानकारियाँ रहती हैं इसमें, तो मैं भी बड़ा एंजॉय करता रहता हूँ। यहाँ से देखें जरा, और आगे है क्या, ये है क्या, A suicide attack in Mastung district of Pakistan Balochistan. ये जो सुसाइड अटैक हुआ, आत्मघाती जो हमला हुआ है इन मैस्टुंग डिस्ट्रिक्ट, और मास्तुंग भी हो सकता है, पाकिस्तान बलोचिस्तान प्रोविंस, पाकिस्तान के बलोचिस्तान प्रदेश में एक जनपद है जिसका नाम है मास्तुंग या मैस्टुंग। यहाँ पे एक, अ, सुसाइड अटैक हुआ है फ्राइडे को, किल्ड एटलीस्ट 52, लगभग 52 लोगों की जान चली गई, एंड इंजर्ड और घायल जो हुए हैं ओवर 70 अदर, 70 से ज़्यादा अन्य लोग इसमें घायल हुए हैं। This is the deadliest terror attack in Pakistan since 2018। 2018 के समय से ये डेडलीस्ट अटैक है, सबसे घातक अटैक हुआ, आतंकी हमला हुआ है पाकिस्तान के। When a pro-, when a suicide bombing in the same district killed 149। एक बार और हुई थी 2018 में, तब एक सौ उनचास लोगों की जान गई थी, और अब की बार जो बॉम्बिंग हुई है, है ना, उसी जगह पे, उसी पोजीशन पर वो 52 लोगों की जान यहाँ पर चली गई है। बलोचिस्तान आप जानते हैं, जिस पर भारत भी ये कहता है कि बलोचिस्तान, जैसे, अ, नरेंद्र मोदी जब सरकार आई थी तो, अ, कई दशकों से ये चल रहा है कि कश्मीर हमारा है। पाकिस्तान में बहुत सारे लोग इस बात का दावा करते हैं, वहाँ के बुद्धिजीवी भी कहते हैं कि जिस तरीके से भारत को जोड़ा गया था राजा हरि सिंह के समय 1949 के आसपास, जिस तरीके से राजा हरि सिंह ने प्रेशर में हस्ताक्षर किए थे, सरदार वल्लभ भाई पटेल भी उस समय थे, होम मिनिस्टर हुआ करते थे, जिस तरीके का सिग्नेचर हुआ हरि सिंह ने किया था, एनेक्स नेहरू जी थे, उनके सामने नतमस्तक हुए कि मुझे बचा लो, क्योंकि वहाँ से पाकिस्तान से जो कबीलाई जनजातियाँ आती हैं वो अक्सर हमला करके चली जाती हैं, परेशान करती हैं, और वो कह लूटपाट हमला यही सब करते थे। वहाँ की सेना उन कबीलाई जनजातियों को बैकअप करती थी कि जाओ यार तुम हमला करो, हम तुम्हारे पीछे हैं। तो हरि सिंह को एक प्रेशर आया, तब उन्होंने कहा, मैं इसके वीडियो बना चुका हूँ एक बार, जब धारा 370 हटाने का एक पूरा EDITORIAL मैंने बनाया है, पीछे बहुत कंटेंट मैंने डाला है। ये जो ज्ञान मेरे पास रहता है किसी भी मुद्दे का, वो इसी वजह से कि मैं EDITORIAL बहुत पढ़ता रहा हूँ सिविल सेवाओं की तैयारी के दौरान भी, और जब स्टूडेंट्स को पढ़ाता हूँ तब भी, तो मुझे लगभग घटनाक्रम याद रहते हैं। इसीलिए मैं आपको इन्फॉर्म कर रहा हूँ कि जो राजा हरि सिंह का इन्फॉर्मेशन था वो अन-, सिग्नेचर था, अंडर प्रेशर था, क्योंकि वहाँ से उनको दबाव बन रहा था। तो लेकिन जो पाकिस्तान के लोगों कहते हैं कि ये ज़बरदस्ती का सिग्नेचर करके कश्मीर भारत से जुड़ा है, कश्मीर हमारे ज़्यादा करीब है, हमारा होना चाहिए था। भूक्षेत्र की लड़ाई देखो हर देश करता है, हर देश को लगता है कि भूक्षेत्र मेरा जितना ज़्यादा होगा उतने संसाधन मेरे होंगे। Is that clear? तो लेकिन भारत कहता है कि ये मेरा अभिन्न भाग है और भारत का हिस्सा है, तो स्वाभाविक ढंग से भारत कश्मीर पर दावा किया रहता है। अब जब पाकिस्तान लंबे समय से दावा कर रहा है कि नहीं कश्मीर हमारा है, कश्मीर, अ, में हम, हम हमारा दावा बनता है, तो ब-, मोदी सरकार आते ही उन्होंने एक स्टैंड लिया था कि फिर कश्मीर तो मेरा है ही, मोदी सरकार कहती है कश्मीर तो मेरा है ही, बलूचिस्तान भी मेरा है, क्योंकि बलूचिस्तान में जो लोग रहते हैं वो पाकिस्तान से संतुष्ट नहीं है, पाकिस्तान की सरकार से संतुष्ट नहीं रहते हैं, अक्सर विरोध प्रदर्शन करते रहते हैं, बड़ी बड़ी रैलियां निकालते हैं वो लोग। तो यही सब है, इसलिए बलूचिस्तान को पढ़ना काफ़ी इंटरेस्टिंग भी होता है और काफ़ी ज्ञान से भरा भी होता है। तो यहाँ देखें आप जरा, पाकिस्तान लार्जेस्ट प्रोविंस भी है, पाकिस्तान का सबसे बड़ा प्रदेश भी है। प्रोविंस का मतलब स्टेट कह लीजिए, सबसे बड़ा प्रदेश है, प्रोविंस है बलूचिस्तान। स्पार्सली पॉपुलेटेड और इम्पॉवरिश्ड, दो बातें हैं। स्पार्सली माने बड़ा ही विरल जनसंख्या, विरल माने दूर दूर बसे हैं लोग, बहुत ज़्यादा लोग नहीं है, कम लोग हैं और दूर दूर फैले हुए हैं। स्पार्सली पॉपुलेटेड है मतलब अगर एक घर यहाँ है तो दूसरा वहाँ है, एक घर में चार लोग हैं तो दूसरे में जाके एक मिलेगा, दो मिलेगा, मतलब स्पार्सली पॉपुलेटेड जनसंख्या। और इम्पॉवरिश्ड हैं, ये पुअर हैं, इम्पॉवरिश्ड हैं मतलब ये गरीब हैं, बहुत ज़्यादा इनके पास ऐसे पैसे नहीं हैं, बहुत गरीब हैं। हालांकि हाउएवर, लेकिन its local location and abundant natural resources, लेकिन इसकी जो लोकेशन है और इसमें जो पर्याप्त, बहुत प्रचुर, प्रचुर कहिए, प्राकृतिक जो संसाधन है, make it strategically vital for Pakistan. ये पाकिस्तान के लिए स्ट्रेटजिकली वाइटल स्टेट माना जाता है, रणनीतिक रूप से महत्वपूर्ण स्टेट है पाकिस्तान के लिए, क्योंकि यहाँ प्राकृतिक संसाधन ज़्यादा हैं, प्राकृतिक संसाधन यहाँ पे ज़्यादा हैं। इसकी लोकेशन बहुत अहम है क्योंकि सीमावर्ती भी है, सीमावर्ती भी है। अगर आप उत्तर में देखें तो सीमावर्ती भी है, तो आप एक बार इसकी लोकेशन देखेंगे तो आप समझ जाएंगे कि सीमाओं पे जो स्टेट होते हैं वो बहुत अहम क्यों हो जाते हैं। ये देखें, आपको दिख रहा होगा साफ साफ, यहाँ पे बम विस्फोट हुआ। बलूचिस्तान का ये डिस्ट्रिक्ट है, पंजाब इधर है, इस्लामाबाद इधर है, इंडिया इधर है, और ये अगर पाकिस्तान यहाँ से यहाँ तक है तो पाकिस्तान के उत्तर पश्चिम में है नहीं, हालांकि पश्चिम में लगभग पश्चिमी प्रांत इसको ज़्यादा बोलेंगे क्योंकि इधर उत्तर है, तो पश्चिमी जो प्रांत है वो बलूचिस्तान है। तो बलूचिस्तान जो है बेसिकली उत्तर भी ऊपर की तरफ भी है, पश्चिमोत्तर कह सकते हैं या फिर पश्चिम, अब लोकेशन एग्जैक्टली वहाँ पूरे मैप में देखनी होगी, लेकिन ये बलूचिस्तान पश्चिम में जो बैठा है वो बहुत इंपॉर्टेंट इसलिए क्योंकि बॉर्डर स्टेट है और साथ में प्राकृतिक रूप से इसमें संसाधन बहुत सारे पाए जाते हैं। That was the reason कि जो है मोदी सरकार ने कहा कि भैया ये यहाँ के लोग आपसे खुश नहीं है, इनको हमको दे दो, इनको हम संभालेंगे। जरा बहुत ध्यान से देखना आप इसमें, इसकी कुछ इतिहास बताते हैं बलूचिस्तान।
सिंस 1948, 1948 से, कब से? 1948 से, सिंस 1948 द प्रोविंस यानी जो स्टेट है has seen a series of bloody insurgencies. इसमें जो देखने को मिला है इस रा-, प-, प्र-, प्रदेश को, वो बहुत सारी इंसर्जेंसीज मिली हैं। इंसर्जेंसी मतलब होता है अपने ही देश का आतंकवाद, वहीं के लोग इंसर्जेंट बने, उग्रवादी। इंसर्जेंसीज होता है उग्रवाद की घटना है, खूनी उग्रवाद की घटना है, खूनी उग्रवाद की घटनाएँ देखने को मिली हैं यहाँ पर। ब्लडी इंसर्जेंसीज मिली हैं, ब्रूटल स्टेट रिप्रेशन और बहुत ही क्रूर, ब्रूटल का मतलब होता है मर्सीलेस, क्रूर, रिप्रेशन यानी दमन, क्रूर दमन देखने को मिलता है यहाँ। And an enduring nationalist movement, और एक बहुत ही ड्यूरेबल, इंड्योरिंग माने एकदम चलने वाला, लगातार चलने वाला राष्ट्रवादी आंदोलन भी यहाँ पे होता है। तो यहाँ पे दमन भी करती है पाकिस्तान की सरकार सेना के दम पे कि जो लोग आंदोलन करेंगे वो मारिए दबाइए। और यहाँ ब्लडी इंसर्जेंसीज होती हैं, बहुत सारे लोग खूनी उग्रवाद करते हैं, मारते हैं, किसी को मार डालते हैं, जान ले लेते हैं। अ फोर्स्ड एक्सेशन, ये जो है जरा इसको समझना है, हम हमारे इंटरेस्ट का विषय है, जरा दिखाता हूँ। फोर्स्ड एक्सेशन मानते लोग, लोग कहते हैं कि जबरदस्ती को जबरदस्ती जोड़ा गया पाकिस्तान के साथ, जबरदस्ती जोड़ा गया। At the time of independence, आजादी के वक्त, present day Balochistan comprised princely state, जो वर्तमान का बलूचिस्तान है उसमें कंप्राइज यानी शामिल थे, कंप्राइज का मतलब है शामिल थे, क्या थे? प्रिंसली स्टेट, रजवाड़े शामिल थे, कई रजवाड़े उसमें शामिल थे, प्रिंसली स्टेट उसमें शामिल थे। क्या थे? कई रजवाड़े उसमें शामिल थे। अभी आता हूँ मैं। ऑफ, और रजवाड़ों के नाम जान लीजिए, कौन कौन रजवाड़े थे? ऑफ मकरान, लासबेला, खारन, कला, कालत या Kalat, tribal chiefs of which had shown allegiance to the British, जिनके ट्राइबल चीफ, जिनके जनजातीय प्रमुखों ने अपनी स्वामी भक्ति, एलिजियंस का मतलब अपना स्वामी भक्ति, अपनी वफादारी दिखाई थी अंग्रेजों के प्रति। द चीफ ऑफ कलत या Kalat was the most powerful, ये सबसे शक्तिशाली था, with the others owing feudal allegiance to him. और अन्य जो प्रांत थे जैसे मकरान है, बेला है, ये इस कालत के मुखिया के प्रति एलिजियंस रखते थे, वफादारी रखते थे। स्वामी भक्ति रखना होता है एलिजियंस टू समबडी।
Ahmad Yar Khan the last chief of, अब इसका साउंड में भी कालत हो कलात हो, तो जो अहमद यार खान है, जो अंतिम चीफ था कालत का, hoped that his personal friendship with Muhammad Ali Jinnah, उसको लगता था कि जो मेरी व्यक्तिगत मित्रता है मोहम्मद अली जिन्ना से, would help himself him secure his own state, वो मदद करेगी उसको अपने राज्य को सुरक्षित करने में। ऑन अगस्त 11 1947, जरा ध्यान रखना, जैसे यहाँ कश्मीर में हरि सिंह हस्ताक्षर कर रहे हैं, वैसे बलूचिस्तान में जो कारत या करत करके जो वहाँ पे रजवाड़ा था, वहाँ का प्रमुख, वहाँ का मुखिया जो है वो जिसका, जिसके मित्र मोहम्मद अली जिन्ना थे, 11 अगस्त 1947 को his vision seemed to fructify, उसको लगा कि जो मेरा दूर दृष्टिकोण है वो लग रहा फलीभूत हो जाएगा, फ्रक्टिफाई हो जाएगा, when rather than pushing him to accede, उसको एक्सीड करने के स्थान पे एक्सीड नहीं किया, यानी जिन्ना ने डायरेक्ट उसको नहीं जोड़ा है, बल्कि क्या किया, Pakistan signed the treaty of friendship with him, friendship की ट्रीटी साइन कर लिया था बलूचिस्तान के कारत प्रांत के, कारत जो जनजातीय जो राज्य था उसके साथ, और जो कारत था वो पूरा किसमें आता था, बलूचिस्तान में, तो उसके साथ मित्रवत जो है वो एक ट्रीटी साइन कर ली। और कहीं ना कहीं जो राजा हरि सिंह ने भारत के साथ जो ट्रीटी की थी उसमें भी उन्होंने ऐसे ही कुछ क्लॉज डलवाए थे कि भैया हमें स्वतंत्र रहने देना अंदर ही अंदर, लेकिन मैं आपके साथ जुड़ा हूं। इसी कारण से जो वो कश्मीर का संविधान अलग से बना था वो राजा हरि सिंह की शर्तों पर बना था। राजा हरि सिंह ने कुछ कंडीशंस दी थी जुड़ने की, और भारत ये चाह रहा था उस समय कि एनी हाउ बस पहले जोड़ो, बाद में निपटाएंगे जो समस्या होगी। तो भारत ने कहा चलो यार जुड़ जाओ मेरे साथ, देखते हैं तुम्हारा क्या मैटर। ये सब खेला था वहां पर, खेला, यही खेला था बलोचिस्तान में। बलोचिस्तान का जो, जिसका नाम पढ़ चुके अहमद यार खान, नाम ना भूल जाना, जैसे हरि सिंह इधर उधर अहमद, अहमद यार खान, यही खेल खेल रहा था कि वो पूरी तरह से एक्सीड नहीं हुआ, जुड़ा नहीं, बल्कि एक मित्रता की ट्रीटी साइन कर लिया है मोहम्मद अली जिन्ना के साथ, क्योंकि फ्रेंड भी था उनका। However, the British wary of Russian designers, लेकिन जो अंग्रेज थे वो तो सावधान थे, वेरी थे सावधान किस चीज के, रशियन डिजाइनर्स, डिजाइन्स के, रशियन षड्यंत्र, डिजाइन यहाँ पे, डिजाइन यहाँ पे होगा षड्यंत्र, जो रूस के षड्यंत्र थे उनसे वो एकदम वेल अवेयर थे, वेरी वन सावधान in the region, were vehemently against this, वो प्रचंड रूप से, बहुत ही उग्र रूप से, विहीमेंटली मतलब उग्रता के साथ, नाराजगी के साथ इसके खिलाफ थे। किसके खिलाफ थे कि भाई तू मित्रता की ट्रीटी मत कर। अहमद यार खान से अंग्रेजों ने कहा अबे तू मित्रता की ट्रीटी पर हस्ताक्षर मत कर मोहम्मद अली जिन्ना के साथ।
और अगर करता है तो मुझे सख्त नाराजगी है, ऐसा अंग्रेजों का कहना था। And pushed for Kalat's accession to Pakistan instead, और वो प्रेशर डाल रहे थे कि सीधे एक्सेशन करो पाकिस्तान के साथ, ये सिग्नेचर फिग्नेचर से काम ना चलेगा, ट्रीटी से काम ना चलेगा, ऐसा ओपिनियन था अंग्रेजों का। Moreover the three feudatories of Kalat wanted, इसके अलावा मोर ओवर माने इसके अलावा जो तीन अन्य फ्यूडेटरीज थी, जो सामंती छोटे छोटे हिस्से थे वहां के का, कालत के, all wanted to accede to Pakistan. ये चाहते थे कि पाकिस्तान से सीधा जुड़ जाओ, लेकिन कालत का जो प्रमुख था अहमद यार खान, वो चाहता था हम डायरेक्ट एक्सीड नहीं करेंगे, बल्कि हम मित्रता के साथ बने रहेंगे उनके साथ। दस बाई अक्टूबर 1947 पाकिस्तान चेंज ट्यून। तो उन्नीस सौ सैंतालीस में पाकिस्तान ने भी अपना ट्यून बदल लिया, यानी उसने भी ये कहना शुरू कर दिया कि नहीं अब मित्रता की ट्रीटी से काम नहीं चलेगा भाई, तू सीधा हमसे जुड़ जा, पाकिस्तान से जुड़ जा। Things finally came to a head on March 17, 1948। सारी चीजें जो है वो आई है ना, थिंग केम टू हेड, दिमाग पे आई उन्नीस सौ अड़तालीस में, when Kalat's three feudatory state, जब कालत के तीन रजवाड़े स्टेट जो थे ऑफिशियली ज्वाइंड पाकिस्तान। इन्होंने तो कालत के मुखिया को छोड़ के ऑफिशियली ज्वाइन कर लिया, लीविंग का, कालत या कलत वो लॉक्ड, इसको मैं चेक कर लूंगा गूगल से, इसकी साउंड एक्चुअली क्या, locked with less than half its land mass. तो भैया उसने क्या किया, हाफ लैंड मास उसका लॉक हो गया, क्योंकि उसके आसपास के जो क्षेत्र थे जैसे कालत यहाँ ये बाकी लोग ज्वाइन कर लिए पाकिस्तान को, तो ये बेचारा लॉक हो गया, बीच में फंस गया। मोर ओवर र्यूमर ब्रोक ऑन, इसके अलावा जो र्यूमर आ गई, यानी जो अफवाह आ गई है ऑल इंडिया रेडियो पे कि Khan wanted to accede to India, कि खान जो है यानी मोहम्मद यार खान भारत से जुड़ना चाहते हैं। ये र्यूमर वहां फैल गई पूरे बलोचिस्तान में कि जो मोहम्मद यार खान है वो भारत से जुड़ना चाहते हैं। मामला समझते जाना क्यों भारत बलोचिस्तान पर दावा करता है यही कहानी से, और दावा नहीं करता है, बस ये प्रेशर है कि तुम कश्मीर बोलोगे मैं बलोचिस्तान बोलूंगा, तुम कश्मीर की बात करोगे मैं बलोचिस्तान की बात करूंगा कि तुम्हारा बलोचिस्तान किस तरह से तुमसे जुड़ा है। इसी कहानी से तो जुड़ा है जिस कहानी से हरि सिंह, राजा हरि सिंह हमारे साथ हस्ताक्षर किए। तुम्हारे यहाँ की कहानी तो और कमजोर है, वहां तो, अ, बलोचिस्तान के कई रजवाड़े जो थे वो पाकिस्तान से जुड़ना चाहते थे। कलात अकेला है जो एक, एक हिस्सा वो र्यूमर चली गई भारत से जुड़ना चाहता है, वो पाकिस्तान से नहीं जुड़ना चाहता था, साफ साफ नहीं जुड़ना चाहता था। दिस, अब देखो जरा इसको भैया, पढ़ते रहो थोड़ा।
This prompted the Pakistan army, इस वजह से पाक, और इस घटना ने पाकिस्तान आर्मी को उकसाया टू मूव इनटू बलूचिस्तान। ये 26 मार्च 1948 की घटना जो है, मार्च 26 1948, आर्मी घुस गई भैया जो है कहाँ, बलूचिस्तान के अंदर। और जब आर्मी गई तो खान ने जो है sign the treaty of accession a day later, यानी 27 मार्च को खान साहब यानी अहमद यार खान ने मजबूरी में डर के मारे हस्ताक्षर कर दिया एक्सेशन का, यानी जुड़ जाने का कि भैया हम जुड़ गए तुमसे पाकिस्तान, हम जुड़ गए तुमसे। ये है पूरा घटना। अब वायलेंट कॉन्फ्लिक्ट हुआ। अब देखो जरा, अब देखो, अब देखो, अब देखना क्या हुआ। एक घटना हो रही यहां पर, अ वायलेंट कॉन्फ्लिक्ट, बहुत ही हिंसक संघर्ष हुआ इन जुलाई that year, मार्च के बाद जुलाई में प्रिंस अब्दुल करीम जो कि खान साहब के भाई थे अहमद यार खान के, उन्होंने विद्रोह कर दिया अगेंस्ट द एक्सेशन एग्रीमेंट, कि जो पाकिस्तान से जुड़ने की सहमति उसका विरोध कर दिया। किसने किया? अहमद यार खान के भाई अब्दुल करीम ने किया। Starting the first of five Baloch wars of independence, और उन्होंने कहा कि हम बलोच के इंडिपेंडेंस की लड़ाई लड़ेंगे, आज़ादी की लड़ाई लड़ेंगे। Fought in 1948, 59, 62, 73, 97 and currently ongoing since 2003। और 2003 से आज़ादी की लड़ाई चल रही है वहाँ पर। तो जैसे कुछ लोग कहते हैं कि कश्मीर में लोग आज़ादी की लड़ाई कर रहे हैं, पाकिस्तान के लोग कहते हैं कश्मीर में जो आतंकवादी वो आतंकवादी नहीं, वो स्वतंत्रता सेनानी अपनी आज़ादी की लड़ाई लड़ रहे हैं। तो मोदी सरकार कहती कि बलोचिस्तान में कौन है जो करीम खान के वंशज हैं, वो तो आज़ादी की लड़ाई लड़ रहे हैं ना, वो कह रहे हैं हमें नहीं जुड़ना पाकिस्तान से। कितनी बार उन्होंने युद्ध किया पाकिस्तानी सेना से बलोचिस्तान ने, 2003 से लगातार वो विद्रोह कर रहे हैं कि हमें नहीं जुड़ना, हमारा, हमको आज़ाद करिए, हम आज़ाद होना चाहते हैं। सुना भाई इतिहास, इतिहास समझ में आया बलोचिस्तान का कि नहीं आया? अभिषेक राजू क्या लिख दिए भैया? हाँ भैया रानी मैम भी अच्छी हैं, सब लोग अच्छे हैं। चलो बाकी जरा बताओ, हिस्ट्री पता चली आपको? मेरे कंट-, मेरे जो, अ, वीडियोस हैं अभिषेक जी, उनके अगर आप अच्छे से कंटेंट को फॉलो करोगे तब आपको समझ में आएगा, नहीं ऐसे तो फिर आप कुछ भी बोलते रहेंगे ना भाई। जल्दी से बताओ, बलूचिस्तान का पूरा हिस्ट्री समझ में आया कि बलूचिस्तान क्या चीज़ है, क्यों वहाँ पे आज़ादी का आंदोलन चलता है, क्यों भारत सरकार बलूचिस्तान का मुद्दा उठाती है पाकिस्तान पर मनोवैज्ञानिक दबाव बनाने के लिए कि तुम पाक कश्मीर में जो लोग हैं उनको स्वतंत्रता सेनानी बोलते हो, तो बलूचिस्तान में क्या हो रहा है उसको भी तो कुछ बोलोगे। एक बार कमेंट डाल दे बेटा।
बड़ा स्लो आपके कमेंट्स बड़े स्लो आ रहे हैं भाई, क्या बात है। अभिषेक राजपूत, अगर तुम्हारे घर में जाके मैं बोलूं कि तुम्हारे घर का मालिक मैं हूं तो कैसा लगेगा तुमको? कभी नहीं करना चाहिए। आपको जो पसंद है आप अपने ढंग से करते रहिए, लेकिन किसी अदर प्लेटफॉर्म पे जाके कहानी सुनाना, is it good? It's not good. Number one, without knowing, without achieving anything, if you make comments like this, it means you are weak in English. That is the main reason that you are ignoring my video and you are posting a comment which is not expected here. So Mr. Abhishek Rajput, you should take care of the way you are going, the direction in which you are going. I think you should notice it. Mr. Abhishek Rajput, if you can understand the sentiment of those who are working hard, I have been teaching for the last 1 hour very sincerely, and I am letting you know the meaning of each and every word. Despite the fact, if you don't, no, don't take interest in this useful session, it means you are definitely weak in English and you are singing a song of those who do not have any credit of selection. तो ये थी स्टोरी भाई, मुझे तो बड़ा मज़ा आया, उम्मीद है कि आपको भी मज़ा आया होगा। और मैं ये देखें आप, ये जो उन्हीं का इंसर्जेंसी जिसको कि, अ, वो किया जाता है, जैसे these insurgency have been brutally suppressed by Pakistan forces. यहाँ जो इंसर्जेंसीज होती हैं, जो उग्र प्रदर्शन होते हैं, उनको बहुत ही क्रूरतापूर्ण ढंग से ब्रूटली सप्रेस यानी दबा दिया जाता है पाकिस्तान की सेना के द्वारा। Who have been accused of atrocities, और पाकिस्तानी सेना पर एक आरोप है कि एट्रोसिटीज करते हैं, अत्याचार करते हैं, जैसे कि अपहरण करते हैं, टॉर्चर करते हैं, उत्पीड़न करते हैं, आर्बिट्रेरी अरेस्ट यानी मनमानी गिरफ्तारी करते हैं, एंड एग्जीक्यूशन, और कभी-कभी तो इनको फांसी दे देते हैं जो उसके आंदोलनकारी हैं। तो काफ़ी कठोर कार्रवाइयाँ करते हैं, ये आरोप पाकिस्तान की सेना पर है।
An Amnesty International report from 2011 describe, एक अंतर्राष्ट्रीय जो एमनेस्टी इंटरनेशनल फोरम है वहाँ से एक रिपोर्ट आती है, Pakistan forces kill and dump strategy, है ना, Pakistan forces kill and dump strategy, यानी पाकिस्तान फोर्सेज की जो मार दो और दफन कर दो की जो रणनीति है, where and security personnel pickup activist, जहाँ पर सिक्योरिटी पर्सनल यानी सुरक्षाकर्मी बलोचिस्तान के स्वतंत्रता कार्यकर्ताओं को, आंदोलनकारियों को पकड़ते हैं, है ना, टीचर्स को, जर्नलिस्ट को एंड लॉयर्स को, टॉर्चर देम फॉर इंफॉर्मेशन, और सूचना पाने के लिए इनको उत्पीड़न करते हैं, टॉर्चर करते हैं, एंड शूट देम, फिर उनको शूट करते हैं, गोली मार देते हैं, एंड डंप देयर बॉडीज, और इनकी बॉडीज को डंप कर देते हैं। बलूचिस्तान में भयंकर अत्याचार है पाकिस्तान की सेना का, ये एमनेस्टी इंटरनेशनल रिपोर्ट से सामने आ रहा है, क्योंकि पाकिस्तान की सेना की वहाँ नीति चलती है किल एंड डंप, मारो और दफन कर दो, मारो और मिट्टी में मिला दो। इस पूरा का पूरा जो स्ट्रेटजी है पाकिस्तानी सेना की। तो दोस्त बहुत बहुत शुक्रिया, मेहरबानी आप मेरे साथ थे। ऐसे ही वीडियोस फॉलो करते रहिए हमारे चैनल से, पीछे भी जाके फॉलो करिए। वीडियो पसंद आते हैं तो कमेंट जरूर डाल दिया करिए, और जो भी लोग आपके टच में आते हैं उनको ENGLISH WITH RKENGO या RKENGLISH ORACLE चैनल के बारे में जरूर बताते रहिए, ताकि वो भी इंग्लिश का ये उत्कृष्ट जो सेशन होता है उसका फायदा उठा सकें और अपने जीवन में अंग्रेजी की बहार ला सकें। Thank you so much, have a very nice time. जय हिंद, जय भारत, जय ग्रामीण भारत।